बच्चों में विज्ञान के प्रति रुचि पैदा करने के लिए बड़े बड़े स्कूलों में विशेष तरह का विज्ञान का प्रदर्शनी आयोजित किया जाता है। साथ ही साथ एक विशेष तरह का साइंस सेंटर हुआ करता है, जहां पर बच्चे जाकर विज्ञान की कई जो आविष्कार हो रहे हैं या फिर कई नए नए इवेंट हो रहे हैं उसकी जानकारी लेते हैं। बच्चे उसमें पार्टिसिपेट भी करते हैं और बच्चे कई तरह के ऐसे सामान भी बनाते हैं जो उनके अंदर वैज्ञानिक वैज्ञानिक सोच पैदा हो रही है, इस बात को प्रदर्शित भी करता है। गुमला जिला प्रशासन की ओर से भी इस बार प्रयास किया जा रहा है कि गुमला जिला में साइंस सेंटर पहले से स्थापित था, लेकिन साइंस सेंटर में मूलभूत सुविधाएं नहीं थी। साइंस सेंटर की बात करें तो साइंस सेंटर महज खानापूर्ति के लिए यहाँ पर स्थापित था, जहाँ पर ऐसी कोई सुविधा नहीं थी जहाँ पर बच्चे जाकर कुछ सीख सके, कुछ जानकारी ले सके। लेकिन जिले के जो प्रशासनिक पदाधिकारी हैं उन्होंने इस कमी को महसूस किया और इस कमी को पूरा करने के लिए उनकी ओर से एक सार्थक पहल शुरू की गई है। और विज्ञान केंद्र जो गुमला में स्थापित है उसमें विशेष रूप से उसमें जो व्यवस्था की गई है और कहीं ना कहीं उसे आकर्षक बनाने की कोशिश की गई है। आकर्षक बनाने का मतलब ये नहीं होता है कि उसे बाहर से रंग रौनक करने की कोशिश की गई है, बल्कि विज्ञान केंद्र को सुनियोजित तरीके से डेवलप करने की कोशिश की गई है। और इस बार विज्ञान केंद्र में जिस तरह सुविधाएँ बहाल की गई है, वहाँ पर हर वो चीज़ को दिखाया गया है जो वैज्ञानिक गतिविधि के कारण आज समाज में हो रहा है। उसमें विशेष रूप से इस बार ये देखने को मिला कि बच्चों के बीच रोबोट कंपटीशन का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न स्कूल के बच्चों ने अपनी ओर से बनाए गए रोबोट को वहाँ पर लाया। रोबोट रोबोट प्रतियोगिता हुई, उसमें रोबोट रेस करवाया गया, कई तरह के रोबोट के इवेंट को दिखाए गए। साथ ही साथ कई ऐसी बातों को दिखाया गया, नेचर से संबंधित बातों को भी वहाँ स्टैब्लिश किया गया है कि कैसे आप नेचर को भी बेहतर कर सकते हैं, कैसे हमारे यहाँ जो खास करके झारखंड की बात की जाती है तो माइनिंग यहाँ होता है, तो माइनिंग को लेकर किस तरह से वहाँ पर व्यवस्था की जाती है, माइनिंग कैसे होता है, उन सब चीज़ों को दिखाया गया है। तो यह स्पष्ट कहा जा सकता है कि गुमला जैसे आदिवासी बहुल इलाके के बच्चों में साइंस के प्रति रुचि पैदा करने के लिए प्रशासन की एक सार्थक पहल है। जब साइंस सेंटर में आप पहुंचेंगे तो वहां पर विभिन्न जो केंद्र हैं, हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि साइंस सेंटर का जो स्पेस है वो कम हो गया है। प्रशासन ने जिस तरह से उसे डेवलप करने की कोशिश की है उसकी जितनी प्रशंसा की जाए कम है। प्रशासन ने उसे बेहतर तरीके से, एक सुनियोजित तरीके से डेवलप करने की कोशिश की गई है। और सबसे बड़ी बात, प्रशासन ने इस बार ये गंभीरता दिखाया है कि प्रशासन की ओर से और बार होता था क्या कि साइंस सेंटर को डेवलप करने के बाद वो छोड़ दिया जाता था, प्रशासनिक देखरेख में चलता था। और प्रशासनिक देखरेख में कैसा कोई सेंटर चलता है इसका अंदाज़ा हम लोग को कई बार देखने को मिलता है कि अच्छा खासा पैसा लगाने के बाद भी साइंस सेंटर सही रूप से नहीं चल पाता है और बाद में वो साइंस सेंटर जीर्ण शीर्ण अवस्था में चला जाता है। करोड़ों रुपए के जो वहाँ पर स्टैब्लिशमेंट किए जाते हैं उसका उपयोग नहीं किया जाता है। तो इसको कहीं ना कहीं इस, इस समस्या का समाधान के लिए उसे निजी संस्था को दिया गया है और निजी संस्था के माध्यम से उसका देख रेख किया जाएगा। वहाँ साइंस के नए नए इवेंट को प्रमोट किया जाएगा, नई नई बातों को वहाँ स्टैब्लिश किया जाएगा और साइंस की प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। और इस साइंस सेंटर में आगामी तीन तीन मार्च से आम जो लोग हैं, बच्चे हैं, वो जाकर वहाँ देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं और अपनी साइंस के प्रति अभिरुचि को बढ़ा सकते हैं। तो स्पष्ट कहा जा सकता है कि गुमला जिला प्रशासन की एक सार्थक पहल है। हालांकि इसके इसको लेकर लगातार मॉनिटरिंग करने की आवश्यकता है। गुमला जिला में कई ऐसे निजी विद्यालय हैं जहां पर बच्चे साइंस में इंटरेस्ट तो लेते हैं और उन्हें अवसर भी मिल पाता है, लेकिन सरकारी विद्यालयों में चूंकि वैसी व्यवस्था नहीं होती है और अभिभावकों के पास भी उतना संसाधन नहीं हो पाता है, जिसके कारण वो बच्चों को साइंस के प्रति रुचि के अनुसार उनकी सुविधा उपलब्ध करा सके या साइंस के जो संसाधन होते हैं, बच्चे कुछ बनाना चाहते हैं, वो सुविधा उपलब्ध करा सके। तो ऐसे में निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि आने वाले समय में इस साइंस सेंटर का लाभ मिल पाएगा, बच्चों को इसका कहीं ना कहीं अधिक से अधिक लाभ मिल पाएगा। जिला के जो प्रशासनिक पदाधिकारी थे वो चूंकि वो भी कहीं ना कहीं साइंस बैकग्राउंड से आते हैं, जिले के जो डीसी हैं कर्ण सत्यार्थी, उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से साइंस सेंटर के बनाने के पीछे उनका उद्देश्य है कि बच्चों के अंदर रुचि पैदा हो सके। वहीं हमारे जो डीएफओ हैं वो भी साइंस के बैकग्राउंड से आते हैं, वो भी इंजीनियर रह चुके हैं, तो उन्होंने भी कहा कि निश्चित रूप से साइंस सेंटर यहाँ के बच्चों में एक साइंस की सोच पैदा करेगा, विज्ञान के प्रति उनका इंटरेस्ट पैदा करेगा, क्योंकि कोई बच्चा तभी साइंस के प्रति आकर्षित हो सकता है जब साइंस में विज्ञान के क्षेत्र में होने वाली गतिविधियों को वो अपनी नज़रों से देखे। किताबों में तो बहुत सारी बातें लिखी होती है, लेकिन प्रैक्टिकल वे में जब वो जब तक वो नहीं देखता है तब तक उसका आकर्षण विशेष रूप से नहीं बन, बन पाता है। तो ऐसे में स्पष्ट कहा जा सकता है कि गुमला जिला प्रशासन की एक सार्थक पहल है, लेकिन बस इसे लगातार मॉनिटरिंग करना होगा, लगातार ध्यान देना होगा और प्रशासन को ये देखना होगा कि ये जो संस्थाएं जो काम कर रही है वो संस्थाएं भी केवल ऐसा ना हो कि प्रशासनिक जब दृष्टिकोण आता है, प्रशासनिक जब कार्यक्रम होता है उस समय उत्साहित रहे, बल्कि टू बी कंटिन्यू इसको मेंटेन रखे। कैसे इसे बेहतर तरीके से संचालित किया जा सकता है, कैसे बच्चों को लाभ मिल सकता है, अधिक से अधिक बच्चों को नए नए इवेंट के बारे में बताया जाए, दुनिया में होने वाली क्या ऐसी साइंस की गतिविधि है उसको वहाँ कहीं ना कहीं पिक्चराइज किया जाए, थ्री डी पिक्चर के माध्यम से या अन्य संसाधनों के माध्यम से, वीडियो विजुअल के माध्यम से वो दिखाने का प्रयास किया जाए, तो निश्चित रूप से बच्चों में भी साइंस के प्रति रुचि निकल पाएगी। क्योंकि अब तक जो गुमला का इतिहास है या गुमला के बारे में देखा गया है, बच्चे यहाँ पढ़ते तो हैं, बच्चे पढ़ लिख कर आगे भी आना चाहते हैं, साइंस के प्रति रुचि भी है उनके पास, लेकिन कभी ना कहीं कहीं ना कहीं उनके उनके दिमाग में ये गैप हो जाता है कि साइंस को वो अपने आंखों से नहीं देख पाते, साइंस के जो होने वाली गतिविधि है उसको आंखों से नहीं देख पाते, जिसके कारण लगातार पिछड़ते जा रहे थे। तो ऐसे में स्पष्ट कहा जा सकता है कि जिला प्रशासन की ओर से किया गया प्रयास निश्चित रूप से आने वाले दिनों में बच्चों को एक अवसर, अच्छा अवसर प्रदान करेगा। क्योंकि अभी हाल ही के दिनों में जिस तरह से जिला प्रशासन ने जिला मुख्यालय के साथ साथ सभी स्थानों पर पुस्तकालय की स्थापना की है, जहाँ से बच्चों को बहुत अच्छी अच्छी पुस्तकें भी उपलब्ध हो जा रही है, जहां बच्चे पढ़ रहे हैं, और उसके बाद इस तरह का साइंस सेंटर का उद्घाटन होना, साइंस सेंटर को बेहतर संसाधनों से तैयार किया जाना निश्चित रूप से यहाँ के बच्चों को एक लाभ दे सकता है। और उनके अंदर साइंस के प्रति अगर सोच बनेगी तो बच्चे आगे जाकर मेडिकल में, इंजीनियरिंग में गुमला के बच्चे भी पार्टिसिपेट कर पाएंगे और अपना करियर वहाँ बना पाएंगे। क्योंकि जब तक साइंस के प्रति आपके अंदर रुचि नहीं बन पाएगी तब तक इस फील्ड में आप सफलता नहीं हासिल कर सकते हैं। सुशील कुमार सिंह, गुमला।